यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ व्यदीत होगा तो चलिए इसी के साथ नज़र डालेंगे आज की राशी फन पर मेश राशी मेश रिश्वालने के लिए आज आपका दिन अच्छा रहेगा आज उदार स्वभाव खुश्णुमा पल लेकर आएगा दफ्तर में महल भड़िया रहेगा जरूरी काम से यात्रा करनी पर सकती है आज आप जिम्मेदारी के साथ काम रिप्टाएंगे विशब राशी के लोगों का दिन शुब रहेगा आज अपरिचितर लोगों के साथ समय बिता सकते हैं समाजिक मामले में पुराने दोस्तों और रिष्टेदारों की मदद मिलेगी आज धन लाब की योग बनेंगे मिधुन राशी करक राशी करक राशी के लोगों का दिन समाने रहेगा आज किसी बात पर मूर खराब हो सकते है किसे चीज की कमी मैशसोस हो सकती है धन जितनी तेजी से आएगा उतनी ही तेजी से खर्च भी होगा सिंगराशी, सिंगराशी के लोगों का दिन शुग रहेगा, लॉब मेट आज कहीं घूमने जा सकते हैं मन की बात कहने में थोड़ी हिचक जाहट होगी, आज सभी काम में सफलता मिलेगी कन्यराशी की लोगों का दिन शुग होगा नया काम शुरू करने के लिए दिन भैतर है चात्रों को आज पढ़ाई में काम्याभी जरूर मिलेगी बुज़रुगों को किसी धार्मिक स्थल पर ले जाने का प्लान बना सकते हैं आज आपकी सिहत पहली से भैतर रहेगी तुलाराशी की चात्कों का दिन समाने रहेगा कारोबार के लिए दिन भैतर रहेगा आज बाद विवाद से दूर रहने की कोशिश करें कि सिधार्मिक आयचन में सेवा करने का मौका विल सकता है ब्रश्चिक राशी के चातकों का दिन शुब रहेगा आज स्वास्थ फिट एंड फाइन रहेगा आज कॉन्फिडेंस बड़ा रहेगा कारोबार से जुड़े कागजी काम पूरे होंगे पारिवारिक समस्याओं का समधान मिलेगा धनुराशी का दिन शुब रहेगा आज सभी कारे आसानी से पूरे होंगे बच्चों के साथ लजिस खाने का लुद्फ उठाएंगे किसी मितर से आपकी जरूर मदद आपको मिलेगी मकराशी की लोगों का दिन समाने रहेगा आज जरूरी काम पूरा होगा आज कोई पुरानी बिमारी आपकी परिशानी बढ़ा सकते है कुमराशी के जातकों का दिन शुब रहेगा आज कारे को पूरा करने के लिए नई योजना बनाएंगे उधार दिया हुआ पैसा आज वापस मिल सकता है जरूरत मन की मदद करने से मन प्रसन रही रहा संतान पक्ष की और से खुशकमरी मिलेगी मीन राशी मीन राशी का दिन शुब रहेगा आज पिता के बताय हुए मालग पर चलने से सफलता मिलेगी किसे पुरानी बाद को लेकर परिशान होने के बज़ाए आगे बढ़ने की कोशिश करने से अच्छे परिनाम मिलेंगे भागे चुकर के राशी फल में फिलहाल के लेतना ही मुझदी जी इजाज़त और आप बने रहे एक खबरे अभी तक के साथ यहां रुकते ही छोटी से ब्रेक के लिए लेकिन ब्रेक के बाद हम आपको दर्शन कराएंगी त्रिलोग पुर से सुगा मेयार दिके ट्रेक के लिए एक शाल सक्ष्ण के लिए पूमागी पुर से स्थुट है